नमस्कार, चिंतन इंस्टिट्यूट आफ एजुकेशन के यूटूब चेनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत हैं आईए आज का जो सिर्शक है उसके बारे में मैं बतला दूँ आज इस वीडियो में मैं जिस सिर्शक के साथ आया हूँ वह अनुसंधान अभिक्षमता के अंतरगत आने वाला अनुसंधान के प्रकार है आप सभी जानते हैं कि NTA UGC Net First Paper में अनुसंधान अभिक्षमता एक यूनिट है उसके अंतरगत अनुसंधान के प्रकारों पर आज मैं बातचित करूँगा यहाँ वीडियो Net First Paper की त्यारी करने वाले विद्यार्थियों के लिए बहुत ही महत्पूर्ण है ऐसे विद्यार्थी जो Net First Paper की त्यारी कर रहे हैं वे इसे बहुत ही ध्यान से देखें इसके साथ ही साथ ऐसे विद्यार्थी जो समाज सास्त्र, Home Science, Education, इतिहास इन वेसियों से Second Paper दे रहे हैं उनके लिए भी यह बहुत ही महत्पूर्ण है क्योंकि उनके Second Paper में अनुशंधान यह एक यूनिट है तो चलिए आए स्टार्ट करते हैं अनुशंधान के प्रकारों के बारे में तो देखिए सबसे पहली बात तो यह है कि अनुशंधान यह जो विशह है यह जो सिर्सक है जब हम यह कहते हैं कि इसका वर्गी करण या इसके कितने प्रकार हैं तो इसको प्रकारों में माटना या इसका वर्गी करन करना एक बहुत ही जटिल सा कार्य है क्योंकि जितने भी वर्गी करन या प्रकार आप पुस्तकों में पढ़ेंगे देखेंगे कहीं ने कहीं उसमें आप एक प्रकार का ओवरलैपिंग जरूर पाएंगे फिर भी विद्वानों ने अपने अपने अनुशार इसका वर्गी करण किया है तो मैं यहाँ पर उन्हीं सभी वर्गी करणों को ले करके आया हूँ तो देखें सबसे पहला जो वर्गी करण है वह अनुशंधान के उद्देशियों के आधार पर हिया गया है और इसमें कुल तीन इसके अंतरगत कुल तीन प्रकार के अनुशंधान कारे आते हैं इसके अंतरगत हम जो भी वर्गी करण है वह क्या है तीन है इसके अंतरगत तीन वर्गी करण किये गए हैं तो देखें, सबसे पहला है मौलिक अनुसंधान, दूसरा प्रयुक्त अनुसंधान और तीसरा है क्रियात्मक अनुसंधान मौलिक अनुसंधान ऐसा अनुसंधान होता है जिसमें नए सिध्धान्तों का प्रतिपादन किया जाता है प्रयोकत अनुसंधान ऐसा अनुसंधान होता है जिसमें मौलिक अनुसंधानों द्वारा दिये गए सिध्धानतों का अनुप्रयोग करते हुए उसका प्रयोग करते हुए वर्तमान में आई हुई अपनी समस्याओं का समाधान किया जाता है और क्रियात्मक अनुसंधान जहां ऐसा अनुसंधान है जो तातकालिक वह इस्थानी प्रकित का होता है ठीक है तो इसमें ऐसी समस्याओं का समाधान किया जाता है जो किसी एक इस्थान विसेस में आया हुआ हो और वहाँ टेंपरेरी हो तो इस प्रकार का जो सोद किया जाता है वह क्रियात्मक अनुसंधान प्रकार का सोद होता है तो आप देख सकते हैं अनुसंधान को देश्यों के आधार पर अनुसंधान को तीन वर्गों में बाटा गया है नेक्स्ट आए देखते हैं हमारा क्या है वर्गी करण नेक्स्ट वर्ग करण है अनुशंधान विधि के आधार पर भी अनुशंधान को तीन प्रकार में बाटा गया है पहला है एतिहासिक अनुशंधान, दूसरा वरनात्मक अनुशंधान और तेसरा प्रयोगात्मक अनुशंधान एतिहासिक अनुशंधान, historical research यह ऐसा अनुशंधान है जिसमें अतीत में घटित, घटनाओं के बारे में अध्यान किया जाता है इसके अंतरगत, what was, क्या था, इसका अध्यान किया जाता है वर्नात्मक अनुशंधान इसका संबंद वर्तमान में घटित होने वाली घटनाओं के संबंद में अनुशंधान करने से है तो वर्तमान में क्या घटित हो रहा है, क्या घटनाएं घट रही हैं, इसके बारे में जब अध्यन किया जाता है तो ऐसा अनुसंद्धान, वर्णात्मक अनुसंद्धान के अंतर गताता है और तीसरा है हमारा प्रोगात्मकुनसंदान एक्स्परिमेंटल रिसर्च ऐसा रिसर्च जिसमें कॉज एन्ड इफेक्ट कारण प्रभाव का अध्यान किया जाता है और जहां पर आप देखेंगे कि कुछ चरों को नियंत्रित किया जाता है और कुछ उसमें स्वतंतर चर होते हैं जिन में मैनुपलेशन किया जाता है उनमें कुछ उनके बैलूस में उनके मान में उस परिवर्तन करके जो आस्रिच चर होते हैं उन पर क्या प्रुभाव पढ़ रहा है इसका अध्यान प्रयोग आत्मक अनुशंधान के अंतरगत किया जाता है नेक्स्ट जो हमारा वर्गी करण है वह है अनुशंधान उपागम के आधार पर उपागम के आधार पर भी आप देखेंगे रिसर्च को तीन प्रकार में बाटा गया है पहला है गुनात्मक अनुशंधान क्वालिटेटिव रिसर्च दूसरा मात्रात्मक अनुशंधान क्वांटिटेटिव रिसर्च और तीसरा है मिस्सित अनुशंधान मिक्स्ट गुनात्मक अनुशंधान ऐसे अनुशंधान होते हैं जिसमें गुनात्मक घटनाओं पर आधारित क्रिया कलाप गुनात्मक घटनाओं पर आधारित जो एक्टिविटीज होते हैं उससे संबंधित अनुशंधान कार किया जाता है और इसमें जो डेटा होता है जो आकड़े होते हैं उनकी जो प्रकृत होती है वह भी गुणात्मक प्रकार की होती है नेक्स है मारा मात्रात्मक अनुसंधान quantitative research या ऐसा research होता है जिसमें मात्रात्मक प्रकार से मापे जाने जो घटनाएं होती है उनका अध्यन किया जाता है और इसमें जो आकड़े प्राप्त होते हैं वह भी मात्रात्मक प्रकार के आकड़े होते हैं नेक्स्ट है मिस्रित अनुसंधान, मिस्रित अनुसंधान इसके अंतरत गुनात्मक और मात्रात्मक दोनों ही प्रकार के उपागमों का प्रियोग किया जाता है, ऐसे रिसर्च में पहले हम गुनात्मक प्रकार का करते हैं, फिर मात्रात्मक प्रकार से उसके पुष्टी करते हैं तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि उपाघम के आधार पर रिसर्च को तीन भागों में बाटा गया है गुणात्मक का अनुसंधान मात्रात्मक अनुसंधान और मिष्रित अनुसंधान नेक्स्ट वर्गी करण है हमारा अनुसंधान की प्रकृत के आधार पर देखे अनुसंधान की प्रकृत के आधार पर भी अनुसंधान को तीन भागों में माटा गया है पहला है वर्णात्मक अनुसंधान, descriptive research, दूसरा विशले श्रात्मक अनुसंधान, analytical research और तीसरा है क्रियात्मक अनुसंधान, action research वर्णात्मक अनुशंधान जहाँ पर किसे भी घटना के वास्त्विक इस्तिति यथावत रूप से वर्णन किया जाता है तो उस प्रकार का जो भी अनुशंधान है वह वर्णात्मक प्रकार के अनुशंधानों के अंतरगत आता है दोसरा है विसलिए अनुसंधान, एनालिटिकल रिसर्च, इस प्रकार के अनुसंधान के अंतरगत किसे भी सूचनाओं या साक्षियों का आलोशनात्मक धंग से मुल्यांकन किया जाता है तेषरा है क्रियातमक अनुसंधान, एक्सन णरिसर्च, इसके पहले भी हम लोगों ने इस पर बात किया है एक संजर्च ऐसा रिसर्च है क्रियात्म करनसंधान ऐसा अनुसंधान है जिसमें किसी भी इस्थान पर तातकालिक रूप से आई हुई जो समस्या होती उसका समाधान करने के लिए जो अनुसंधान आयोजित किया जाता है। क्रियात्मक अनुसंधान कहलाता है नेक्स्ट वर्ग करने हमारा अनुसंधान परिणामों के आधार पर तीन वर्गों में अनुसंधान को माटा जाता है पहला है हमारा तत्यात्मक अनुसंधान factual research factual research ऐसा अनुसंधान कारे है जिसमें नए facts तथ्यों को प्रतिपादित किया जाता है नाम सहीं आप देख सकते हैं factual research इसमें नए-नए facts का प्रतिपादन किया जाता है next है मारा सैध्धानतिक अनुसंधान theoretical research theoretical research सैध्धानतिक अनुसंधान ऐसा अनुशंधान है जिसमें नए सिध्धान्तों, नए थिरीज, निव थिरीज को डिवलप किया जाता है तो नए सिध्धान्तों को डिवलप करने के लिए जो अनुशंधान कार किया जाता है वह सिध्धान्तिक अनुशंधान है तेसरा है प्रियोक्त अनुसंधान एप्लाइड डिसर्चेज तो आप देखेंगे इसके पहले भी एप्लाइड डिसर्च की बात मौलिक अनुसंधान के उद्देशियों के आधार पर जो वर्गी करण हुआ था पहला वर्गी करण उसके अंतरगत इसकी बात की जा चुकी है प्रियोग के अनुसंधान एप्लाइड इसर्चेज जिसके अंतरगात हम पुर्व में दिये गए किसी भी सिधान्त या सत्यों तत्यों का प्रियोग करके हम अपनी वर्तमान में आई हुई समस्या का समाधान करते हैं तो यह रही हमारी अनुसंधान प्रणामों के अधार पर वर्गी करण अगला जो वर्गी करण है वह है आधार सामगरी आधार सामगरी की प्रिकित के आधार पर आप देखेंगे आधार सामगरी की प्रिकित के आधार पर भी जो वर्गी करण है उसके अंतरगात दो भागों में बाटा गया है पहला है संप्रत्यात्मक अनुशंधान इसा अनुशंधान है जिसके अंतरगत दाशनिक या चिंतकों द्वारा विभिन संप्रत्यों को प्रतिपादित किया जाता है नाम से संप्रित्य आत्म कनुशंधान conceptual research इसमें जो दार्षनिक हैं या चिंतक है वे ने-ने concept का प्रित्वादन करते हैं, तो इस प्रकार का जो research है जहां पर जो हमारे दार्षनिक या चिंतक है वे नए concept को दे रहें, ने संप्रत्य को प्रतिपादित कर रहें तो इस प्रकार का अनुशंधान संपृत्यात्मक अनुशंधान के अन्तरगत आता है। दूसरा है अनभ़ जन्य अनुशंधान। इम्पेरिकल रिसर्च। तो देखिए, यह जो रिसर्च का प्रकार है। इसके अंतरगत आनुभविक डेटा के आधार पर जो भी अनुशंधान कारे किये जाते हैं वह इसके अंतरगत आता हैं तो इसमें आप देखेंगे कि ऐसे अनुशंधान कारियों में आनुभविक ढंग से आकणों को प्राप्त किया जाता है और उनका विशलेशन करके किसी इसकर्स तक पहुंचा जाता है तो बहुत ही सौट में यह कहा जा सकता है कि अनुभव जन्य आकुणों पर आधारित जो रिसर्च होता है उसे हम अनुभव जन्य अनुशंधान कहते हैं इंपिरकल डेटापर बेस्ट रिसर्चंश नेक्स्ड हमारा है जो वर्गी ख़र्ण है वा आप देखेंगे कारे इस्थल के आधार पर कारेी स्थल के आधार पर तीन वर्गों में माटा गया है पहला है पुस्त काले अनुसंधान लाइब्रेरी रिसर्चेज तो ऐसे अनुसंधान कार जिसमें शोध करता को सिर्फ पुस्त कालेओं वाशनालेओं अभिलेखागार संग्रहालेओं आदी की ही आवशक्ता पड़ते उन्हें ऐसे जगहों पर जा फिल्ड इस्टड़ी इसके अनुसंधान करता अपने जो भी उसका समस्या है जिस छेतर में वहाँ कारे कर रहे हैं उससे संबंधित सूचनाओं को एकत्रित करने के लिए वहाँ अपने छेतर विशेश से डेटा को एकत्रित करता है ठीक है तो इस प्रकार का रिसर्च हमारा छेतर अध्ययन फिल्ड इस्टड़ी के अंतरगत आता है तो बहुत ही सौर्ट में हम यह कह सकते हैं कि अनुसंधान करता अपनी समस्या से संबंधित सूचनाओं को या आक्रों को एकत्रित करने के लिए जब वहाँ किसी विशेश जिस छेतर चेतर का उचनाओं किया है वहां से जब डेटा संक्लन करता है तो ऐसा रिसर्च हमारा छेतर अध्ययन के अंतरगत फिल्ड इस्टड़ी के अंतरगत आता है तेसरा है प्रियोक्षाला अनुसंधान लेबरेटरी रिसर्चिस इसके अंतरगत आप देखेंगे प् प्योर साइंस का विशय नहीं है बलकी वहा हमारा जो विभारेव ज्यान है जब हम वहां पर बात करते हैं तो यहां पर हमें का सकते हैं एक नियंतरित परिसिति में जो अनुशनधान किया रहा है ठीक है तो जहां पर आप देखेंगे कि रिषर्चेस को करने के लिए जो सोथ करता है वह कुछ अपनी लिम्टेशन्स को जो उनकी लिम्टेशन्स है उनको क्या करते हैं वहाँ निर्धारित करते हैं और एक परिस्तिती का निर्मान करते हैं जिसको आप कह सकते हैं प्रयोक्षाला गत परिस्तिती उसके अंतरगत फूर्ण नियंतरर में अपना अनुशंधान कारे करते हैं इस प्रकार का जो भी अनुशंधान कारे होता है वह योक्षाला अनुशंधान लेबरेटरी रिसर्चेस के अ बाटते हैं तो इसमें भी तीन प्रकार आता है देखें पहला है सरकार पोषित अनुसंधान गौव्मेंट फंडेट डिसर्च ऐसा रिसर्च ऐसा अनुसंधान कार जिसको फंड गौव्मेंट के द्वारा प्राप्त हो रहा है तो इस प्रकार से किया जाने वाला जो भी रखते हैं दोसरा है संस्थागत पोषित अनुसंधान इंस्थियूशनल-funded रिसर्च अब यह ऐसा अनुसंधान है दहिए नाम से ही पताचल लहा है इस प्रकार का अनुसंधान कार जिसे कोई एक इंस्थियूशन कोई एक संस्था फंड दे रही हो ठीक है उस रिसर्च कार को पुरा करने में यह कोई institution फंड कर रहा हो तो ऐसा रिसर्च संस्थागत पोशित अनुशनधान के अंतरगत रखा जाता है और तीसरा है स्वावित पोशित अनुशनधान ऐसा अनुशनधान कार जिसे fund न तो सरकार द्वारा मिलना हो न किसी अन्य संस्था द्वारा वहाँ जो researcher है जो सोद करता है वह खुद के ही fund से research कर रहा है तो इस प्रकार के कारे को स्ववित पोशित अनुशंधान self-funded research के अंतरगत रखा जाता है नेक्स्ट वर्गी करण देखें यह है अनुसंधान करता के आधार पर classification according to researcher जब हम इस पर अनुसंधान का वर्गी करण करते हैं तो इसमें मुखे रूप से दो प्रकार के research आते हैं एक तो हैं हमारा वैक्तिगत अनुसंधान individual research ऐसा research जिसे researcher अकेले करता है इसमें जो researcher होते हैं वाक किवल एक researcher दवारा है एक अनुसंधान करता दवारा एदी कोई research किया जा रहा है तो वह individual research व्यक्तिगत अनुसंधान के अन्तरगत आता है और दूसरा है मारा सामुहिक अनुसंधान ग्रूप रिसर्च इस प्रकार के अनुसंधान कार को एक व्यक्ति नहीं बलकि दो या दो से अधिक व्यक्ति उस व्यक्तियों का समू मिल करके रिसर्च करता है तो ऐसे रिसर्च को सामुहिक अनुसंधान के अंदगत रखा जाता ह तो इस प्रकार से ये नौ आधारों पर अनुशंधान का वर्गी करण यहाँ पर मैं इस वीडियो में प्रस्तुत किया आप देखेंगे जितने भी ये प्रकार हैं कहीं न कहीं सब एक दूसरे पर अबरलैप कर रहे हैं तो इनको आप द्यान में रहे हैं तो इनको आप द्यान में रहे हैं और ये जितने भी प्रकार हैं बहुत इसमें आपको कन्फ्यूज होने क्या और शक्ता नहीं है क्योंकि जो ओबरलैपिंग होता है आप देखेंगे इसमें अगर आप और गहराई में अध्यान करेंगे तो ओबरलैपिंग आपको दिखेंगा लेकिन इसमें हमें confuse होने के आउशकता नहीं है ये कुछ आधारों पर वर्गी करण किया गया है ठीक है चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही अगली जो हमारी वीडियो है उसमें मैं मौलिक अनुशंधान प्रेवक अनुशंधान और किरात्मा कनुशंधान को डीप में ब भूलें तलिए आज के लिए इतना ही धन्यवाद ऐसे विद्यार थी जो हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं यदि उन्हें हमारे वीडियो पसंद आया हो अच्छा लगा हो तो वे इसे शेयर करना न भूलें इसे लाइक भी अवश्य ही करें और अधि अभी त सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो निशित ही आप इसे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाले जितने भी वीडियो हैं वह आप तक पहुंसती रहें और हमने पिछले कुछ दिनों में जो भी हमने वीडियो बनाये हैं पिछले हमारे जितने वीडियो ह हैं वह सब भी आपको उपलब्द हो सकें धन्यवाद